Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज हम डिस्कस करेंगे DailyCurrentAffairs की सीरीज में 27 October 2021 से related most important current affairs. तो आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। इसके एंड में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। दोस्तों, अगर आपको इस लेक्चर का Pdf प्राप्त करना है तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा आप हमसे व्हाट्सएप के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। हमारे व्हाट्सएप नंबर है छियासी जीरो दो इकतीस संतानवे तेरह और दूसरा नंबर है सतासी सत्तर तिरपन साठ जीरो नौ। चलिए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में किस स्टेट गवर्नमेंट ने सरकारी स्कूलों में कक्षा 12 तक के सभी स्टूडेंट के लिए फ्री एजुकेशन की घोषणा की है? तो उस स्टेट का नाम है हरियाणा। दोस्तों, हाल ही में हरियाणा सरकार ने सभी गवर्नमेंट स्कूलों में कक्षा 12 तक के सभी छात्रों के लिए फ्री एजुकेशन की घोषणा की है। तो याद रखना है कि जो हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर, तो उनके द्वारा ये घोषणा की गई है। दोस्तों, राज्य सरकार की घोषणा के मुताबिक कक्षा 9 से लेकर के 12 तक के छात्रों से किसी भी प्रकार की अब फीस नहीं ली जाएगी। इसके साथ ही उन्हें फ्री बुक भी प्रदान की जाएगी। इसके पहले देश भर में फ्री एजुकेशन का जो कॉन्सेप्ट था पहले से ही लागू था, यानी कक्षा 8 तक यह लागू था, लेकिन अब हरियाणा में कक्षा 12 तक यह लागू हो जाएगा, यानी कक्षा 12 तक फ्री एजुकेशन मिलेगी कहां पर? हरियाणा में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने घोषणा की है कि वह साल 2060 तक शुद्ध शून्य ग्रीन हाउस उत्सर्जन का स्तर प्राप्त कर लेगा? तो आंसर है इसका सऊदी अरब। दोस्तों, जो सऊदी अरब है वो दुनिया भर का सबसे बड़ा तेल उत्पादक देश है। तो इसने हाल ही में घोषणा की है कि वह साल 2060 तक शुद्ध शून्य ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन प्राप्त कर लेगा। तो दोस्तों, इसको हम अभी समझेंगे कि शुद्ध शून्य ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन क्या है। तो हाल ही में सऊदी अरब में सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव फोरम की को आयोजित किया गया था, जिसमें कुछ उद्देश्य निर्धारित किए गए थे, यानी सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव के कुछ उद्देश्य थे, तो आप उनको ध्यान से सुनिएगा। इसका उद्देश्य था सऊदी अरब में फॉरेस्ट के आवरण को बढ़ाना, यानी कि सऊदी अरब में जो फॉरेस्ट है या जो वनस्पति है उसको बढ़ाना। इसके अलावा कार्बन के उत्सर्जन को कम करना, प्रदूषण और भूमि संरक्षण का मुकाबला करना, इसके अलावा समुद्री जीवन को संरक्षित करना। यानी सऊदी अरब में जो सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव फोरम को आयोजित किया गया था उसका मकसद था पर्यावरण पर, यानी पर्यावरण पर यह सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव आयोजित किया गया था। तो दोस्तों, इसका मकसद था कि जो वनस्पति है उसको बढ़ावा देना और कार्बन के उत्सर्जन को कम करना और प्रदूषण को कम करना, इसके अलावा भूमि क्षरण का मुकाबला करना और सबसे इंपॉर्टेंट बात थी समुद्री जीवन को संरक्षित करना। तो दोस्तों, सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव में ही इसकी घोषणा की गई है कि जो सऊदी अरब है साल 2060 तक शुद्ध शून्य ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन का स्तर प्राप्त कर लेगा।
अब हम बात करते हैं कि शुद्ध शून्य का स्तर उस समय हासिल होता है जब वातावरण में बढ़ने वाली ग्रीन हाउस गैसों की मात्रा इनकी मात्रा में हुई कटौती से ज़्यादा नहीं रह जाती है। यानी जितनी मात्रा में ग्रीन हाउस गैसों को कम किया गया है, अगर उससे उनकी मात्रा ज़्यादा नहीं हो रही है तो उस स्तर को ही हम बोलते हैं शुद्ध शून्य का स्तर। तो दोस्तों, इसी प्रकार की घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा भी की गई थी स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर लाल किले से यह कहा था अपने संबोधन में कि जो भारतीय रेल है वो साल 2030 तक खुद को शुद्ध शून्य उत्सर्जक बनाने का लक्ष्य तय किया है। दोस्तों, अब हम ग्रीन हाउस गैसों के बारे में कुछ बातें डिस्कस कर लेते हैं। जो ग्रीन हाउस गैसें हैं वो किसके लिए उत्तरदायी होती हैं? तो किसी भी ग्रह यानी किसी भी प्लेनेट का जो जलवायु परिवर्तन है उसको उसके लिए उत्तरदायी होती है। इसके अलावा जो ग्लोबल वार्मिंग होती है उसके लिए भी उत्तरदायी होती हैं। अब सवाल उठता है कि ये ग्रीन हाउस गैसें कौन कौन सी हैं? तो ग्रीन हाउस गैसों में सबसे इंपॉर्टेंट है कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा है नाइट्रस ऑक्साइड, मीथेन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, बाष्प और ओजोन, ये सभी ग्रीन हाउस गैसें हैं। तो दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है कि कौन कौन सी गैसें ग्रीन हाउस गैसें हैं। तो इसमें कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रस ऑक्साइड है, मीथेन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन और इसके अलावा जो जल बाष्प होती है वो भी ग्रीन हाउस गैसों के अंतर्गत ही आती है। इसके अलावा जो ओजोन है वो भी ग्रीन हाउस गैस है। अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस देश ने सिजियान 21 नामक एक नए सैटेलाइट का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है? तो उस देश का नाम है चीन। यानी चीन ने सिजियान 21 नामक सैटेलाइट का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है। दोस्तों, जो यह सैटेलाइट है इसका उपयोग मुख्य रूप से स्पेस में जो मलबा है उसको कम करने वाली टेक्नोलॉजी का टेस्टिंग और वेरिफिकेशन के लिए किया जाएगा। यानी जो सैटेलाइट सिजियान 21 है इसका उपयोग क्या किया जाएगा कि जो स्पेस का जो मलबा है उसको कम करने वाली जो टेक्नोलॉजी है वो किस प्रकार से काम कर रही है उसका वो टेस्ट करेगा और उसका वेरिफिकेशन भी करेगा। तो याद रखिएगा कि जो सिजियान 21 है ये स्पेस के मलबे को कम करने वाली टेक्नोलॉजी का परीक्षण करने वाला है। दोस्तों, सिजियान 21 को long march 3B carrier rocket से दक्षिण पश्चिम चीन के सिचुआन प्रांत से सीचौन उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र से लॉन्च किया गया था। तो दोस्तों, अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की सेना ने देश के प्रधानमंत्री और अंतरिम सरकार के मंत्रियों को गिरफ्तार करके सरकार को भंग करके आपातकाल लगा दिया है? यानी किस देश में सेना के द्वारा तख्ता पलट कर दिया गया है सरकार का? तो आंसर है इसका सूडान। यानी सूडान में हाल ही के दिनों में तख्ता पलट हो चुका है। दोस्तों, सेना ने सूडान में देश के प्रधानमंत्री और वहां की अंतरिम जो सरकार के मंत्री थे उनके कई सदस्यों को गिरफ्तार कर लिया है। दोस्तों, इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो सूडान है उसमें सैन्य तख्ता पलट यानी मिलिट्री कॉफ हो गया है।
सेना ने अंतरिम प्रधानमंत्री कौन थे वहाँ के? अब्दुल्ला हमदोक, तो उनको गिरफ्तार किया है और उनके साथ कई मंत्रियों को भी गिरफ्तार कर लिया है। दोस्तों, देश के मुख्य लोकतांत्रिक समर्थक समूह सूडानीज प्रोफेशनल्स एसोसिएशन ने सेना के द्वारा तख्ता पलट का मुकाबला करने के लिए लोगों को सड़कों पर उतरने का आह्वान किया है। तो इस प्रकार से जो सेना है और वहाँ के जो लोग हैं उनके बीच संघर्ष शुरू हो गया है, यानी सूडान में अब संघर्ष शुरू हो गया है और लोग इस सेना के द्वारा तख्ता पलट का विरोध कर रहे हैं, जिसमें अभी तक की जो हाल ही की जो खबरें हैं उसमें यह कहा जा रहा है कि 140 से अधिक लोगों की मौत हो गई है। तो दोस्तों, इस प्रकार का मामला साल की शुरुआत में ही हमने देखा था कि म्यांमार में भी सेना के द्वारा तख्ता पलट कर दिया गया है। तो दोस्तों, आपको ये भी याद रखना है कि सूडान में भी अब सेना के द्वारा तख्ता पलट कर दिया गया है। बात करते हैं सूडान की, तो सूडान जो है वो उत्तर पूर्वी अफ्रीका में स्थित एक देश है, यानी ये अफ्रीका महाद्वीप का हिस्सा है। इसकी राजधानी खर्तूम है। क्या है दोस्तों? सूडान की राजधानी खर्तूम है। यह अफ्रीका और अरब जगत का सबसे बड़ा देश है। इसके अलावा क्षेत्रफल के लिहाज से अगर हम बात करें तो यह दुनिया का दसवां सबसे बड़ा देश है। दोस्तों, सूडान दुनिया की, सूडान में जो दुनिया की सबसे लंबी नदी है, नील नदी, तो यह देश को पूर्वी और पश्चिमी हिस्सों में विभाजित करती है। यानी सूडान को दो भागों, यानी पूर्वी भाग और पश्चिमी भाग में कौन सी नदी विभाजित करती है? नील नदी विभाजित करती है। दोस्तों, सूडान के कुछ पड़ोसी देशों के नाम हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सूडान के पड़ोसी देश हैं Egypt, Libya, Chad, C A R, South Sudan, इसके अलावा इथियोपिया और इरिट्रिया इसके पड़ोसी देश हैं। इसके अलावा जो लाल सागर है या रेड सी है, इसकी भी सीमा सूडान से लगती है। दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Sunrise over Ayodhya nationhood in over time नामक पुस्तक किसकी है, यानी किसने लिखी है? तो दोस्तों, हाल ही में sunrise over Ayodhya nationhood in over time नामक पुस्तक को लिखा है किसने? सलमान खुर्शीद ने। तो अभी इस पुस्तक को लॉन्च किया गया है। दोस्तों, सलमान खुर्शीद की पुस्तक है sunrise over Ayodhya nationhood in over time को हाल ही में लॉन्च किया गया है। इस पुस्तक में 2019 में राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद विवाद में आए फैसले पर प्रकाश डाला गया है। दोस्तों, इसमें वो कहते हैं कि जो सर्वोच्च अदालत है यानी सुप्रीम कोर्ट है, ने कानूनी सिद्धांत को स्वीकारते हुए सभ्यता से संबंधित घाव पर मरहम लगाते हुए संतुलन बनाने का बेहतरीन प्रयास किया है। यानी दोस्तों, इसका अर्थ ये हुआ कि जो सलमान खुर्शीद हैं ये कांग्रेस के एक नेता हैं और अच्छे लेखक भी हैं, अच्छे वकील भी हैं, तो उनके द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है और उनके द्वारा ये कहा गया है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया था 2019 में राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद पर, वो फैसला बहुत ही अच्छा फैसला था। इसने जो हमारी जो सभ्यता थी उससे संबंधित जो घाव थे उन पर मरहम लगाने का काम किया है। दोस्तों, अब हम कुछ बातें सलमान खुर्शीद के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो सलमान खुर्शीद का जन्म हुआ था 1 जनवरी उन्नीस को। और ये भारत सरकार में विदेश मंत्री भी रह चुके हैं। और जो पंद्रहवीं लोकसभा थी जिसमें मुख्यमंत्री को सॉरी प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह, तो उनके मंत्रिमंडल में ये सहकारी और अल्पसंख्यक मामलों से संबंधित मंत्रालय भी संभाल चुके हैं। दोस्तों, सलमान खुर्शीद एक पॉलिटिशियन तो हैं ही, इसके अलावा ये एक अच्छे वकील हैं, लेखक हैं और एक ये कानूनी शिक्षक भी हैं। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि ये जो सलमान खुर्शीद हैं उनका एक बहुत ही अच्छा कैरियर है और ये अच्छे पॉलिटिशियन हैं, लेखक भी हैं। तो उन्होंने जो पुस्तक लिखी है, क्या नाम है उनकी पुस्तक का, याद रखिएगा, sunrise over Ayodhya nationhood in over time. दोस्तों, अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने PM Ayushman Bharat health infrastructure mission की शुरुआत कहां से की है? तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा, तो आपको बहुत ही अच्छे से याद रखना है कि जो PM Ayushman Bharat health infrastructure mission है उसकी शुरुआत प्रधानमंत्री जी के द्वारा वाराणसी से की गई है। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 25 अक्टूबर को अपने संसदीय निर्वाचन क्षेत्र, यानी जहां से वो चुनाव लड़ते हैं, वहां से प्रधानमंत्री Ayushman Bharat health infrastructure mission की शुरुआत की है। इसके अलावा उन्होंने अपने संसदीय क्षेत्र में पांच हजार एक सौ नवासी करोड़ से अधिक की 20 विभिन्न विकास परियोजनाओं का उद्घाटन किया है। दोस्तों, पांच साल तक चलने वाले PM Ayushman Bharat health infrastructure mission के लिए बजट में चौंसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। दोस्तों, इसकी घोषणा साल 2021-22 का जो केंद्रीय बजट था उसमें की गई थी। अब हम समझ लेते हैं कि क्या है सरकार की यह नई स्कीम। तो सरकार के मुताबिक इस योजना के तहत हर जिले में हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया जाएगा और उन्हें आत्मनिर्भर बनाया जाएगा। इसके साथ ही बढ़े हुए निवेश के जरिए संपूर्ण दक्षता से विकसित किया जाएगा। यानी दोस्तों, इसका अर्थ ये हुआ कि सरकार का ये मानना है कि जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है वो हर एक जिले में बहुत ही अच्छे लेवल का हो। तो दोस्तों, हाल ही में जो सरकार है उसके द्वारा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम किया जा रहा है, उसको डेवलप किया जा रहा है। तो सरकार की ये जो स्कीम है वो हर एक जिले में लागू होगी, यानी हर एक जिले में अच्छा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जाएगा। इसके अलावा सरकार ने बताया है कि योजना के तहत 12 केंद्रीय अस्पतालों में क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल ब्लॉक बनाए जाएंगे। और सरकार ने यह भी बताया है कि योजना के तहत 12 केंद्रीय अस्पतालों में क्या बनाए जाएंगे, केंद्रीय अस्पतालों में क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल ब्लॉक। दोस्तों, इसके साथ ही 602 जिलों में क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल ब्लॉक भी बनाए जाएंगे। दोस्तों, और अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। आईपीएल यानी इंडियन प्रीमियर लीग 2022 के लिए कितनी नई टीमों का ऐलान किया गया है? तो दोस्तों, अभी तक जो आईपीएल है उसमें 8 टीमें खेलती थी, लेकिन 2022 में अब दो नई टीमें और जुड़ गई हैं। तो 2022 में कितनी टीमें खेलेंगी? 10 टीमें खेलेंगी। तो 2022 के लिए दो नई टीमों का ऐलान किया गया है। अब हम देखेंगे कि वो दो नई टीमें कौन-कौन सी हैं। तो आईपीएल 2022 में 10 टीमों के खेलने का रास्ता साफ हो गया है और सोमवार को दुबई में दो नई टीमों के लिए बोली लगाई गई, जिसमें अहमदाबाद और लखनऊ का नाम तय हो गया है। यानी अब दो नई टीमें कौन-कौन सी हैं? अहमदाबाद और लखनऊ।
बीसीसीआई को इन दो टीमों से 12,000 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई हुई है, जो कि उसकी उम्मीद से काफी ज्यादा है। तो दोस्तों लखनऊ के लिए संजीव गोयंका ग्रुप की ओर से 7090 करोड़ रुपए की बोली लगाई गई थी। पहले भी वह आईपीएल की राइजिंग पुणे जायंट्स को खरीद चुके हैं। यानी अगर हम बात करें लखनऊ की टीम की तो इसको किसने खरीदा है, यानी किस ग्रुप ने खरीदा है? संजीव गोयंका ग्रुप के द्वारा। कितने में खरीदा गया है दोस्तों? 7090 करोड़ रुपए में। अगर हम संजीव गोयंका ग्रुप की बात करें तो यह पहले भी आईपीएल में भाग ले चुका है और इसकी जो टीम थी वो थी राइजिंग पुणे जॉइंट्स। दोस्तों अहमदाबाद की बात करें तो अहमदाबाद को 5625 करोड़ रुपए की बोली लगाई गई थी और इसको खरीदा है किसने? विदेशी कंपनी सीबीसी ग्रुप के द्वारा। तो दोस्तों याद रखना है कि जो लखनऊ की टीम है उसको खरीदा है संजीव गोयंका ग्रुप ने और जो अहमदाबाद है, अहमदाबाद की जो टीम है उसको खरीदा है विदेशी कंपनी सीबीसी ग्रुप ने। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो आईपीएल 2022 होगा इसमें 10 टीमें खेलने वाली हैं। दोस्तों बोर्ड ने कहा है कि आईपीएल के 2022 के सत्र में 10 टीमें खेली खेलेंगी और चौहत्तर मैच खेले जाएँगे। दोस्तों हर एक टीम जो होगी वो घरेलू मैदान पर सात और विरोधी टीम के मैदान पर सात मुकाबले खेलेगी। दोस्तों अब हम बात करते हैं 26 अक्टूबर 2021 के Current Affairs के रिवीजन की। तो आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा इन क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन है, विश्व पोलियो दिवस यानी वर्ल्ड पोलियो डे किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर है इसका 24 अक्टूबर को। हाल ही में हिंदी की किस मशहूर और दिग्गज अभिनेत्री का उनासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? आंसर इसका मीनू मुमताज। हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य में Shri Dhanvantari generic medical store योजना की शुरुआत की है? आंसर है इसका छत्तीसगढ़। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 25 अक्टूबर 2021 को उत्तर प्रदेश में कितने मेडिकल कॉलेजों का उद्घाटन किया है? नौ। और अगला क्वेश्चन है, तुर्की के राष्ट्रपति रेसेप तैयप एर्दोगन ने कितने राजदूतों को देश छोड़ने का आदेश दिया है? तो 10 देशों के राजदूतों को देश छोड़ने का आदेश दिया है तुर्की के राष्ट्रपति ने। दोस्तों भारत के पहले किस स्वदेशी विमान वाहक युद्धपोत के दूसरे चरण की समुद्री परीक्षण को शुरू किया गया है? तो आंसर इसका विक्रांत। दोस्तों अब हम वो क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, सूडान की कैपिटल क्या है? दूसरा क्वेश्चन है, वर्तमान में हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन है? तीसरा क्वेश्चन है, ग्रीन हाउस गैसें कौन कौन सी होती हैं और सूडान किस महाद्वीप का हिस्सा है? पांचवा क्वेश्चन है, आईपीएल 2022, सॉरी आईपीएल 2021 का खिताब किसने जीता है? तो इन सभी प्रश्नों के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर देंगे। अब हम वो नाम डिस्कस करते हैं जिन्होंने कल के आंसर बहुत ही सटीक दिए हैं। तो पहला नाम है विष्णु सोलंकी, दूसरा है आदित्य श्रीवास्तव और तीसरा है अब्दुल्ला मंसूरी। तो दोस्तों इन सब के द्वारा बहुत ही सटीक आंसर दिए गए हैं। आप भी इन प्रश्नों के, इन पाँच प्रश्नों के आंसर दीजिएगा, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। अगर आपने अभी तक Studykar को खबरिया पर फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लीजिएगा, वहां पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको मेरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का ऑडियो कोर्स मिल जाएगा बहुत ही कम कीमत पर। आप राजा गुप्ता को अनअकैडमी पर फॉलो कर सकते हैं, वहां पर उनकी स्पेशल क्लासेस मिल जाएंगी, लाइव क्लासेस मिल जाएंगी। इसके अलावा राजा गुप्ता के माध्यम से आप अनअकैडमी पर कोई भी कोर्स परचेज कर सकते हैं, उसके लिए आपको एक रेफरल कोड यूज करना होगा, राजा नंबर वन। जैसे ही आप ये रेफरल कोड यूज करेंगे आपको उस कोर्स में छूट मिल जाएगी। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आप इस लेक्चर को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।